Hello students, welcome to Biomentors Classes Online. Today we are going to discuss the next topic in our chapter gravitation. और आज जो हम लोग यहाँ पर ग्रेविटेशन चैप्टर में शुरुआत करने वाले हैं अगले टॉपिक पर, और वो रहेगा आपका effect of rotation on gravitational acceleration. G की वैल्यू पर रोटेशन का क्या असर पड़ता है। लेकिन उससे पहले एक और टॉपिक करेंगे, वेक्टर फॉर्म के बारे में बात करेंगे। लेकिन वेक्टर फॉर्म को करने से पहले हम लोग यहाँ पर एक सिंपल सिंपल से एक दो सवाल मैं आपको करवाना चाहूंगा, ताकि हम लोग अपने टॉपिक में कंफर्टेबल फील कर सकें। ठीक है, सो सबसे पहला एक सवाल है यहाँ पर आपके पास में, क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है, वही एकदम सिंपल सा क्वेश्चन। मैंने एक इक्विलेटरल ट्राइंगल मान लिया है, यहां पर भी मास m है, यहां पर भी मास m है, इसकी साइड a है, ये साइड a है, ये साइड a है, और यहां पर मैंने एक स्मॉल m मास का एक पार्टिकल रख दिया है। सो आपको बताना है net force on this small m particle. ठीक है, तो कैसे शुरुआत करनी है जरा आप देखिए, यहां पर एकदम सिंपल रहता है, कोई देखो डरोगे नहीं तो आराम से सवाल होंगे। ठीक है, अब क्या है, आपको एक तो फॉर्मूला पता होना चाहिए बेटा। फॉर्मूला आपके पास में जो एफ का लिखा जाता है वो लिखा जाता है G M one M two upon R square, बराबर है। अब यहां पर आपका जो भी फोर्स लिखा जाएगा, आपका यहां पर जो भी फोर्स लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा G capital M small m upon ये डिस्टेंस कितनी है ए, तो ए स्क्वायर, यस और नो। अब क्या यही फोर्स ए, यदि मैं यहां पर नेमिंग कर देता हूं थोड़ी सी, इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए और इसको सी मान लीजिए। ठीक है, इन दोनों को ए बी सी मैंने मान लिया है। तो ए और बी के बीच में जो फोर्स है और सी और ए के बीच में जो फोर्स है, क्योंकि मुझे देखो नेट फोर्स किस पर चाहिए, ए वाले पार्टिकल पर चाहिए, तो क्या दोनों का मैग्नीट्यूड तो इतना ही आएगा, यस और नो। तो उसके बाद बचता क्या है, उसके बाद में सिर्फ और सिर्फ आपको दो फोर्सेस को सॉल्व करना है। तो मैंने क्या बोला, देखो ये वाला जो फोर्स आएगा क्या इस पर इस डायरेक्शन में लगेगा और इस पर लगने वाला फोर्स भी इस डायरेक्शन में लगेगा, यस और no. So there are two forces on the particle of mass small m, that is F and F। और F की वैल्यू बेटा मैं यहां पर लिख चुका हूं, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Now what to do, अब क्या करना है, इन दोनों का रिजल्टेंट निकालिए। अब इन दोनों का यदि मैं रिजल्टेंट निकालता हूं तो ये जो रिजल्टेंट आएगा, क्या ये रिजल्टेंट एफ नेट इस डायरेक्शन में आएगा या नहीं आएगा, बोलो। क्या इसी डायरेक्शन में आएगा एफ नेट, डाउनवर्ड डायरेक्शन में? यस। इन दोनों के बीच का एंगल कितना है, 60 डिग्री। तो अब आप क्लियरली लिख सकते हैं यहां पर एफ नेट बराबर under the root of F square plus का एफ स्क्वायर प्लस का टू एफ एफ और कॉस 60, बराबर है F square plus F square plus two F F cos 60। So यहां से देखिए कितना आएगा बेटा, देखो F square plus F square ये आएगा टू एफ स्क्वायर प्लस का टू एफ स्क्वायर और कॉस 60 कितना हो जाता है वन बाई टू। तो सॉल्व करने पर आंसर बताइए कितना आएगा, तो सॉल्व करने पर आंसर आएगा root three times F, root three times F. और इसकी यदि मैं वैल्यू लिख देता हूं एफ की जो यहां पर गिवन है, तो मेरे पास में जो नेट फोर्स आएगा वो आएगा root three g M M upon A square. बोलो कितनी आसानी से सवाल को सॉल्व किया जा सकता है, बशर्ते आप थोड़ा सा यहां पर क्या दें, ध्यान दें। अब ऐसे ही सवाल बनेंगे। अब क्या करेंगे हम लोग, अलग अलग वैरायटी के जो सवाल यहां पर निकालेंगे उसमें अगला सवाल यदि मैं लेना चाहूं तो क्या लूंगा सवाल, बस सिंपल मैंने मान लिया लेट से यहां पर, ठीक है, ये एम मास के चार पार्टिकल रख देता हूं मैं यहां पर, एक स्क्वायर है जिसकी साइड ए है और इसके सेंटर पर मैंने रख दिया है वन केजी का पार्टिकल, ठीक है, वन केजी का, और बाकी सब एम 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 लिखे हुए हैं, ठीक है। अब इस पर नेट फोर्स आपको बताना है, बोलो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो देखिए यदि ये साइड ए है तो ये जो पूरी साइड आएगी, यदि मैं नाम, नाम दे देता हूं ए बी सी डी, तो बेटा ये जो पूरी साइड से यहां से देखोगे तो ए सी की वैल्यू कितनी आएगी, रूट टू टाइम्स ए आएगी। बोलो रूट टू टाइम्स ए आएगा, ये डायगोनल है। और इसका यदि मैं आधा पार्ट ले लेता हूं तो ये आएगा, इसको ओ मान लेते हैं, तो बेटा ए ओ का जो आंसर आएगा वो आएगा हाफ ऑफ ए सी, मतलब root two A divided by two, मतलब ए बाई रूट टू। बोलो सही है क्या? यस। अब हर पार्टिकल के कारण इस पर जो लगने वाला जो फोर्स होगा वो कैसा फोर्स होगा, that will be the force of attraction. बोलो सही है? यस। अब जरा देखो कैसे, ए वाले के कारण, इस वाले के कारण इस पर जो फोर्स लगेगा क्या वो इस डायरेक्शन में लगेगा? बिल्कुल सही है। बी वाले के कारण इस डायरेक्शन में, सी वाले के कारण इस डायरेक्शन में और डी वाले के कारण इस डायरेक्शन में फोर्स लगेंगे। यस और नो, बिल्कुल सही बात है। और ये जो एफ लिखा जा रहा है वो लिखा जा रहा है g M into one upon A by root two का होल स्क्वायर। सो ये आंसर आ जाएगा two g M upon A square. बोलो सही है क्या? बिल्कुल सही बात है। लेकिन यहां पर जरा यदि आप ध्यान से देखें तो बेटा ये फोर्स भी एफ है, भाई ये वाला फोर्स भी एफ है, ये वाला फोर्स भी एफ है, तो क्या दोनों आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर लेंगे? यस। सिमिलरली ये दोनों भी आपस में एक दूसरे को कैंसिल कर लेंगे क्या? यस। तो इसका मतलब नेट फोर्स कितना आएगा? जीरो।
तो मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि वेक्टर के बजाय यदि आप मैग्नीट्यूड निकालें और उसको बाद में वेक्टर करके सॉल्व करें, so that will be more convenient compare to using the vector form. Coulomb's law में वेक्टर फॉर्म यूज करना सही बन जाता है क्योंकि वहां पर क्या होता है कि चार्जेस होते हैं तो उसमें साइन के साथ में हम लोगों को चार्जेस को रखना होता है। लेकिन since the gravitational force is the only attraction force, मतलब यहां पर हमेशा सिर्फ और सिर्फ अट्रैक्शन ही मिलता है, सो यहां पर आपको ये मेथड ज्यादा सूटेबल रहेगी कंपेयर टू वेक्टर लॉ वाली। बात समझ में आ रही है? श्योर हैं, कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे? अब आप यहां पे चाहे जितने क्वेश्चंस बना लीजिए, बस डायग्राम अलग-अलग बनते चले जाएंगे और आपके पास में क्वेश्चन आते चले जाएंगे। ठीक है, चलो मैं आगे बढ़ता हूं। अभी vector form of law of gravitation. तो देखो मैंने यहां पर क्या मान लिया, दो m1 और m2 मास वाले पार्टिकल हैं जिनको मैंने स्मॉल आर डिस्टेंस पर रख दिया है और अब इनके बीच में हम लोगों को फोर्सेस के बारे में चर्चा करनी है। तो कैसे बात करेंगे? फोर्स का यदि मैं मैग्नीट्यूड लिखता हूं तो वो तो आपको G M one M two upon R square सीधा लिख देता हूं मैं, लेकिन सिंस जब मैं वेक्टर के बारे में बात करता हूं, ठीक है, किसके बारे में बात करता हूं, वेक्टर के बारे में बात करता हूं, तो जरा ध्यान से देखिए क्या होगा। यदि मैं इस वाले पार्टिकल पर फोर्स की बात करता हूं तो this force will be in this direction if I write the vector, and इस वाले पार्टिकल पर जब मैं फोर्स की बात करता हूं तो बेटा इस पर जो फोर्स लगेगा उसकी डायरेक्शन इस डायरेक्शन में रहेगी और ये भी वेक्टर बराबर है। लेकिन अब यहां पर हम लोगों को one and two method, one and two represent करना पड़ेगा, तो मैं लिखूंगा फोर्स ऑन वन ड्यू टू टू और इसमें रहेगा force on two due to one. ध्यान से देखिए मैंने क्या बोला, force on one due to two और force on two due to one, ये यहां पर रहने वाला है। यस और नो, बिल्कुल सही बात है। नाउ अब मैं क्या कहता हूं यहां पर कि जब वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो वेक्टर फॉर्म में मैं लिखूंगा कैसे, किस प्रकार से लिखा जा सकता है। देखो अब वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए मैग्नीट्यूड तो ये मिल रहा है मेरे पास, इसमें तो कोई परेशानी नहीं है, लेकिन जब वेक्टर फॉर्म में लगाना है, दूसरी बात ये है आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जब होता है तो फोर्स जो आता है वो कैसा आता है, नेगेटिव आता है। तो फिर मैं कैसे लिखूं, how to write it, problem हो गई, कुछ नहीं करना है, सिंपल एकदम। पहले तो आप एक काम कीजिए, जैसे मुझे चाहिए आ, force on one due to two, तो ये मैंने force on one due to two लिख दिया। अच्छा, तो मैंने इसे लिखना है G M one M two upon, अब यहां पर वेक्टर के फॉर्मेट में भी तो चाहिए, इसका क्या किया जाए, यही यहां पर परेशानी हो रही है। तो मैंने बोला देखो पहले तो आप डिस्टेंस को लिख लीजिए आर स्क्वायर, पहले आप डिस्टेंस को लिख लीजिए आर स्क्वायर, अब एक यूनिट वेक्टर लगा दीजिए ताकि ये वेक्टर में कन्वर्ट हो जाए। तो भैया देखो मैं यहां पर यूनिट वेक्टर जो लेता हूं उनको कुछ इस प्रकार से लेता हूं। देखो कैसे, मैंने माना इस डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर है वो है आर वन टू कैप, और इस डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर है वो मैंने मान लिया आर टू वन कैप, ठीक है। R one two cap, one two cap मतलब वन से टू की तरफ और टू वन कैप मतलब टू से वन की तरफ। सो अब इसको यहां पर सोचिए, मैंने लिख रहा हूं F force on one due to two, force on one due to two, तो उसे किस प्रकार से लिखा जाएगा? क्या मैं आर वन टू को ले लूं या आर टू वन को लूं, किसको लूं, यही यहां पर सबसे बड़ी सोचने वाली बात होती है। तो मैं यहां पर आपको बता दूं, जब आप यहां वन टू लिख रहे हैं तो यहां पर आप ले लीजिए टू वन और एक माइनस, टू वन और माइनस, ठीक है। क्या बोला मैंने, force on one due to two vector, इसकी डायरेक्शन इधर है, तो भैया मैंने R two one unit cap लिया और इसके साथ में माइनस लगा दिया है। या फिर यदि मुझे दूसरा वाला लिखना होता, मान के चलो मुझसे पूछा जाता एफ टू वन वेक्टर, तो देखो मैंने क्या बोला, माइनस लगा दिया, g M one M two लिख दिया, अपॉन आर स्क्वायर लिख दिया, टू वन है तो मैं लिखूंगा R one two cap. Is it clear, yes और नो? बस इतना सा यहां पर करना होता है, इससे ज्यादा यहां पर कुछ भी नहीं है। अब आप F one two plus F two one कर लीजिए, you will get what, zero. So basically F one two और एफ टू वन की डायरेक्शन अपोजिट होती है, ये वाली बात आप वैसे भी जानते हैं, मैं उम्मीद करता हूं सब लोग जानते हैं। मतलब क्या, कहां लिखूं मैं, यहां लिख रहा हूं F one two vector will be equals to minus times F two one vector, yes और नो। ये है बेटा आपका वेक्टर नोटेशन में, ये है आपका वेक्टर नोटेशन में। मैंने सामने जगह छोड़ दी है, अब मैं आगे बढ़ सकता हूं। आगे बढ़ने पर, आगे बढ़ने पर हाँ, मैं अगला जो टॉपिक यहां पर कवर करना है हमको वो है बेटा इफेक्ट ऑफ रोटेशन। कौन सा टॉपिक कवर करना है? Effect of rotation on, uh, effect of rotation of earth on the value of gravitational acceleration. लेकिन उससे पहले हम लोग एक बार थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं, वो ये है value of g, uh, value of g on surface of earth, बोलो ऑन सरफेस ऑफ अर्थ, बोलो कितनी लिखी जाएगी वैल्यू, मतलब फॉर्मूला वे की बात कर रहा हूं, स्मॉल g बराबर capital G M upon R square, सही है क्या? यस। चलो सिमिलर वे में वैल्यू ऑफ g आ, हम लोग लिखते हैं at height h, at height h, height h पर जब मैं बात करता हूं तो ये आती है बेटा जी एच बराबर, या तो मैं इसे लिखूं G M upon R plus H का होल स्क्वायर, या फिर मैं इसे लिख सकता हूं G R square upon R plus H का होल स्क्वायर, यस और नो। या फिर इसी को मैं आगे किस प्रकार से लिख लेता हूं, ये जो स्मॉल g है ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है value of g at surface of earth. लेकिन यदि h की वैल्यू छोटी होती है तो मैं यहां पर एक पॉइंट और लिख सकता हूं, वो ये है कि फॉर स्मॉल h, h की छोटी वैल्यू के लिए g at height h will be written as what, g into one minus का two h upon r. Yes और नो, बिल्कुल सही बात है। अब एक और रह गया और वो है आपका कौन सा, एट डेप्थ डी। तो मैं लिखूंगा value of g at depth d. बोलो ये सारे फॉर्मूले आपको याद हैं या नहीं है? तो आप इसे रिप्रेजेंट करेंगे g एट बेस डी बराबर g इंटू वन माइनस का डी बाई आर. बोलो सही है क्या? तो आपने बोला बिल्कुल सही है। नाउ अब हम लोग यहां पर इन सारे फॉर्मूलो फॉर्मूलेज को यदि मैं कंपेयर कर लेता हूं तो मैं पाता हूं कि जो g की वैल्यू जो होती है वो सरफेस पर सबसे ज्यादा होती है, और अंदर जाओगे तो भी डिक्रीज होगी, और ऊपर आओगे मतलब अर्थ के सरफेस से अंदर डेप्थ में टुवर्ड सेंटर जाओगे तो भी डिक्रीज होगी, और यदि आप ऊपर जाते हो सरफेस से ऊपर स्पेस में जाते हो तब भी डिक्रीज होगी। लेकिन एक फर्क है, वो क्या है, यहां पर देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है डेप्थ के, और हाइट में जब जाते हो तो inversely proportional to the square of the distance. बात समझ में आ रही है? तो इन दोनों में यदि मैं ग्राफ के ऊपर बढ़ता हूं आगे, मतलब मुझसे बोला जाए कि भैया एक ग्राफ बना दो, तो ग्राफ जो हम लोग बनाएंगे वो किस प्रकार से बनाएंगे? तो बेटा देखो यहां पर है आपके पास में अर्थ का सेंटर है, ये है आपका सेंटर, ये हम लोग जी की वैल्यू लिख रहे हैं, और यहां पर मैं लिख रहा हूं इस साइड में distance from centre, distance from centre of earth, distance from centre of earth. तो ये जो ग्राफ बनेगा देखो सबसे पहले डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के हिसाब से चलेंगे, तो ये आपके पास में कहां पर एट सरफेस सबसे मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी और ये वैल्यू रहेगी कितनी, GM upon capital R square, और उसके बाद में डिक्रीज होते हुए जाएगी और अनंत पे जाके जीरो हो जाएगी, अनंत पे जाके जीरो हो जाएगी। हो सकता है ये डायरेक्टली सवाल आपको, अ, ग्राफ के फॉर्म में पूछ ले। अब यहां पर ध्यान रखना मैं क्या बोल रहा हूं, ये जो g की वैल्यू है ये है बेटा इनसाइड द अर्थ, और ये वाली जो वैल्यू है वो है आपकी outside the earth, inside the earth, outside the earth. और ये वाली जो पॉइंट है ये कहां पर है, ये एग्जैक्टली एट सरफेस है, एग्जैक्टली एट सरफेस पर है। Are you getting these points? अरे ये तो बहुत सिंपल है बेटा, बिल्कुल डरोगे नहीं तो आपका काम आसानी से होगा। ये सरफेस है तो यहां से लेकर के यहां तक की वैल्यू आप चाहें तो कैपिटल आर यहां पर लिख सकते हैं और नहीं भी लिखते तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां से आगे जो होता है, यहां से आगे एच चलता है, ठीक है, क्योंकि हम लोग जो हाइट मेजर करते हैं वो हमेशा सरफेस से मेजर करते हैं। इस चैप्टर में ये छोटे-छोटे से पॉइंट्स को आप लोगों को ध्यान रखना है। अब हम लोग आगे बात करते हैं। देखो धरती जो घूमती है, धरती जब घूमती है तो वो ओमेगा से घूम रही है, omega is the angular velocity of the earth. और जब ये घूमती है तो उस समय, उस समय, आ, उसके कारण क्या होता है, अपनी एक्सिस पर जब घूमती है तो उसके कारण दिन और रात होते हैं, होते ही नहीं होते। उसी प्रकार से यहां पर अर्थ के सरफेस पर आप किसी पॉइंट पर यदि आप जाते हो, जैसे मान चलो ये इक्वेटर है, भूमध्य रेखा है, तो यहां से आप कहीं ना कहीं तो यदि धरती पर मूव करते हो तो जी की वैल्यू में कोई ना कोई परिवर्तन आता है, उस परिवर्तन को ही हमें देखना है, ठीक है, यस और नो। तो आपने बोला ठीक है, चलो तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं और उसके रोटेशन के इफेक्ट की तरफ मूव ऑन करते हैं, ठीक है। देखो ये यहां पर आपको डायरेक्टली मैंने बना के दिया हुआ है कुछ बहुत कुछ, अ, हद तक। ये हमारे पास में मैं मान लेता हूं कि ये अर्थ का सेंटर पॉइंट होता और ये पूरी अर्थ है, ठीक है। ये आपके पास में इक्वेटोरियल प्लेन मैंने बनाया हुआ है, अर्थ की रेडियस are है। अब कोई भी पार्टिकल जो अर्थ के सरफेस पर रहेगा तो जिस स्पीड, जिस एंगुलर स्पीड ओमेगा से अर्थ रोटेट करेगी वो पार्टिकल, मतलब मैं भी, आप भी और इस दुनिया की हर चीज, वो भी बेटा ओमेगा एंगुलर स्पीड से रोटेट कर रही है। मतलब इन शॉर्ट यदि मैं आपको बताऊं, जैसे मान चलो, अ, एक कोई तो भी प्लेट वगैरह है, उसको आपने घुमा दिया, ठीक है, वो घूम रही है और उसके ऊपर कोई, कोई चीज रखी हुई है, तो वो भी उसके साथ में घूमती है कि नहीं घूमती है? बिल्कुल घूमती है। तो वही चीज यहां पर भी है, मतलब स्मॉल एम मास का जो पार्टिकल है वो भी यहां पर उसी के साथ में घूम रहा होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसमें जो हमेशा जो वेट लिखा जाता है that will be always towards the centre of the earth, that will be always towards the centre of the earth. तो इसके कारण यहां पर बेटा एक एमजी फोर्स यहां पर बताया गया है। अब सिंस जो पार्टिकल जहां पर भी सिचुएटेड होगा, तो मैंने माना यहां से लैम्बडा लैटिट्यूड पर, मैंने क्या माना, लैम्बडा लैटिट्यूड पर एक एम मास के पार्टिकल को कंसीडर कर लिया। तो जब एम मास के पार्टिकल को मैं कंसीडर करूंगा तो बेटा ये इस वाले सर्कल में रोटेट करेगा और ये वाला जो सर्कल है, ये सर्कल मैंने मान लिया स्मॉल are का सर्कल है। ये सर्कल कैसा है, स्मॉल are का सर्कल है जिसमें ये पार्टिकल घूम रहा है। और जब भी कोई पार्टिकल सर्कल में घूमता है तो उस पर आउटवर्ड डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में, आउटवर्ड डायरेक्शन में एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। तो इस पर लगने वाला जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगा वो होगा M omega square small r. Why small r? Because particle is rotating in this small circle और उसकी रेडियस हम लोग स्मॉल are मान के चल रहे हैं, इसलिए। क्या ये बात आप लोग समझ पा रहे हैं? यस। तो अब देखो ओवरऑल इस पर एक mg फोर्स लग रहा है towards the centre of the earth और एक m ओमेगा स्क्वायर r लग रहा है, जो लग रहा है किस डायरेक्शन में, बाहर की तरफ। सो इस पार्टिकल पर जो नेट फोर्स लग रहा है वो इस डायरेक्शन में कहीं तो भी लग रहा है। अब ऐसा नहीं है कि बराबर एग्जैक्टली ऐसे ही लग रहा है, थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा ऐसा मान के चलिए, ठीक है। नाउ अब सवाल ये उठता है कि इस पॉइंट पर यदि मुझे ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन चाहिए तो फिर मैं क्या करता हूं? देखो net force divided by mass, net force divided by mass, बस कहानी खत्म। इतना सा आपको करना है और कुछ भी नहीं। तो इसके लिए जब मैं आगे बढ़ता हूं तो मैं लिखूंगा उस पॉइंट पर, अ, gravitational acceleration, gravitational acceleration at latitude, at latitude lambda, तो वो लिखा जाएगा बेटा g डैश और वो आएगा F net upon M. F net कितना लगेगा, तो ये लगेगा आपका एम g का square plus M omega square R का square plus F one square plus F two square plus two F one F two, तो two F one F two, बेटा स्मॉल are आएगा यहां पे, ध्यान रखना। और कॉस थीटा, थीटा कितना है, तो ध्यान रखना थीटा आपका है, किधर गया थीटा आपका है, देखो यदि ये लैम्बडा है, इस लाइन को यदि मैं कंप्लीट कर देता हूं तो ये भी आपका लैम्बडा आएगा, तो ये वाला जो एंगल बनेगा, ये वाला एंगल बनेगा 180 माइनस लैम्बडा, ठीक है, कितना बनेगा 180 माइनस लैम्बडा बनेगा। सो इसका मतलब आप लिखोगे कॉस 180 माइनस का लैम्बडा, ये सब पूरा रूट के अंदर में चल रहा है। और आपको डिवाइड किससे करना है बेटा, डिवाइड करोगे स्मॉल एम मास से।
चलो सो कर दीजिए। तो मैं इसे लिख रहा हूं g डैश बराबर, अब देखो यहां पर क्या हो सकता है, इस m से देखो ये m कटेगा, ये m कटेगा और ये दोनों m कटेंगे। सर समझ में नहीं आया। देखो ये m जब रूट के अंदर जाएगा तो क्या ये स्क्वायर बन के जाएगा? बिल्कुल सही बात है। अब ये m का स्क्वायर है तो ये कट जाएगा, ये m का स्क्वायर है ये कट जाएगा, ये m और m m स्क्वायर है तो ये भी कट जाएंगे। तो अब आपके पास में ओवरऑल बचेगा कितना, g डैश बराबर g square plus omega square r का होल स्क्वायर। अब देखो cos 180 माइनस थीटा कितना होता है, माइनस कॉस थीटा, तो आप इसे लिख सकते हो minus two g omega square r cos lambda. बोलो ये बात समझ में आई कि नहीं आई? Simple, g square plus omega square r का whole square minus two g omega square r cos lambda. बोलो ये आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो आपने बोला ठीक है सर। अब जरा यहां पर देखो यार, ये स्मॉल आर मेरे लिए अभी अननोन है, स्मॉल आर मेरे लिए क्या है, अननोन है। तो बेटा स्मॉल आर के अननोन को हटाने के लिए हम लोग यहां पर एक ट्राइंगल कंसीडर करते हैं। कैसे ट्राइंगल कंसीडर करते हैं? तो देखो ये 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 बराबर, ये है आपका कैपिटल आर, ये है आपका स्मॉल आर। यदि यहां पर ध्यान से देखो तो ये वाला एंगल है लैम्बडा, तो ये वाला एंगल भी आएगा कितना, लैम्बडा। बोलो सही है? सो अब यहां पर देखो, यदि इस ट्राइंगल को सिर्फ मैं कंसीडर करता हूं, देखो सिर्फ और सिर्फ इस ट्राइंगल को यदि मैं कंसीडर करता हूं, सिर्फ और सिर्फ ट्राइंगल को, तो ट्राइंगल को कंसीडर करने पर अंग, अंदर वाला जो एंगल है ये लैम्बडा आ जाएगा, और यदि ये वाला एंगल लैम्बडा आएगा तो आप यहां पर लिख सकते हो कॉस लैम्बडा बराबर small r upon capital R. भाई कॉस लैम्बडा क्या आएगा, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, तो स्मॉल आर को लिखा जा सकता है कैपिटल आर कॉस लैम्बडा। बोलो लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता? तो आपने बोला बिल्कुल सही है। सो चलो यहां पर आ जाओ और वैल्यूज को पुट करते हैं। तो हम लोग कहेंगे g डैश बराबर under the root of g square plus omega square, और स्मॉल आर की जगह आपने लिख दिया कैपिटल आर कॉस लैम्बडा का square minus two g omega square, और स्मॉल आर की जगह कैपिटल आर कॉस लैम्बडा, और एक कॉस लैम्बडा और है तो बेटा इसे स्क्वायर कर लेना, ठीक है। एक स्मॉल आर की जगह आर कॉस लैम्बडा और एक कॉस लैम्बडा और है तो आर कॉस स्क्वायर लैम्बडा हो जाएगा। अब क्या करूं, अब देखो हम लोगों को ना इस ओमेगा पे जरा सा फोकस करना है। किस पे फोकस करना है बेटा? ओमेगा पर फोकस करना है। और ओमेगा पर जब मैं फोकस करूंगा तो ओमेगा कितना आएगा?
तो आप कहेंगे sir ji omega will be equals to two pi upon capital T, सही है, ओके। इसको जरा और आगे यदि मैं लिखता हूं तो टू पाई अपॉन टी कितना है, तो धरती अपनी एक्सिस पर 24 घंटे में घूमती है, तो यह आएगा 24 आवर, इसको मिनट में कन्वर्ट कीजिए 60 मिनट, और ये आएगा 60 सेकेंड। बोलो सही है क्या? यस। अब इस वैल्यू को यदि मैं सॉल्व कर लेता हूं तो ये लगभग आती है वन बाई टू नाइनटी वन, ठीक है, इसको याद रखना। ओमेगा की जो वैल्यू आती है वो लगभग आती है one by two ninety one, standard type का रिजल्ट है तो याद रख लेना। नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, इसकी वैल्यू नहीं आएगी बेटा, two pi, two, one by two, sorry, इसकी नहीं आएगी, two nine, one by two ninety one तो दूसरी वैल्यू आती है जो मुझे उसमें देखना पड़ेगा किसकी है। हाँ, अभी मैंने यहां से कॉमन नहीं निकाले ना, यस कॉमन निकालना बाकी है, एक स्टेप बाद आएगी वो वैल्यू। ओके ठीक है, कोई बात नहीं। मैं यहां से क्या कर रहा हूं, जी को कॉमन निकाल रहा हूं, जी को क्या कर रहा हूं, कॉमन निकाल रहा हूं। जी को कॉमन निकालने के बाद में आपको समझ में आएगा किसकी वैल्यू की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। So let's, uh, let's take it common. तो जी को कॉमन लेने पर आपके पास में बचेगा कितना, उसको देखिए जरा पहले फटाफट से। जी डैश बराबर जी कॉमन आ जाएगा बाहर अंडर रूट के अंदर में, पहले स्टेप से क्या बचेगा वन, ठीक है। आगे देखिए यहां पे देखिए क्या बचेगा, यहां तो जी है ही नहीं, जब यहां जी नहीं है तो यहां पर क्या करूं, नीचे जी से डिवाइड करना पड़ेगा, तो यह आएगा कितना, plus omega square R upon g बराबर है, और कॉस लैम्बडा का स्क्वायर। बोलो सही है क्या? देखो omega square R cos lambda है, जी स्क्वायर बाहर निकाल रहे हैं तो नीचे भी जी स्क्वायर आएगा, लेकिन सिंस मैंने ब्रैकेट के अंदर में चल रहा हूं तो कोई दिक्कत वाली बात वैसे भी नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां से जब आपको जी स्क्वायर कॉमन निकालना है तो एक जी ऊपर और एक जी नीचे डालना पड़ेगा, तो आपके पास में बचेगा minus minus two omega square R minus two omega square R upon g cos square lambda. बोलो सही है क्या? ये डेटा यहां पर बचने वाला है, यस और नो? हाँ, तो अब मैं आपको बताता हूं किसकी वैल्यू, वो जो वन बाई टू नाइनटी वन में बोल रहा था ना, वन बाई टू नाइनटी वन, तो ये आती है omega square R upon g की वैल्यू, ठीक है। किसकी? Omega square R upon g की वैल्यू आप सॉल्व कीजिए, ये आती है बेटा वन बाई टू नाइनटी वन, बराबर है। So it is a small value, भाई ये स्मॉल वैल्यू है या नहीं है? तो आपने बोला बिल्कुल सही बात है, यदि ये स्मॉल वैल्यू है तो इसका स्क्वायर जब मैं लूंगा तो वन बाई नाइन हंड्रेड, बहुत छोटी वैल्यू चली जाएगी। तो हम लोग क्या करेंगे, इस वाली टर्मिनोलॉजी को नेग्लेक्ट करेंगे। इसको क्या करेंगे, नेग्लेक्ट करेंगे। सर इसको भी कर दो फिर तो नहीं, ये कंपैरेट, अब देखो वैसे भी g की जो वैल्यू है ना वो अर्थ की सरफेस पे अलग-अलग होती है, लेकिन वो उसमें ज्यादा फर्क नहीं होता है, ऑलमोस्ट सब जगह हम लोग कांस्टेंट मान सकते हैं, लेकिन कहीं स्पेसिफिकली क्वेश्चन पूछा जाए तो उसके लिए हम लोग डेरिवेशन कर रहे हैं, नहीं तो फिर तो ऐसे तो सब जगह करते चले जाओगे। और कॉस लैम्डा की वैल्यू ऑलरेडी वन से छोटी होती है, मतलब ये वैल्यू और भी छोटी हो जाएगी, तो फिर उसका स्क्वायर करोगे तो काफी छोटी वैल्यू मिलेगी। तो इसलिए हम लोग इस टर्म को नेग्लेक्ट करेंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे। तो जब मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा तो मेरे पास में क्या मिलेगा, g डैश बराबर, g डैश बराबर मिलेगा g under the root of one minus का two omega square r upon g cos square lambda. सही है, चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो g डैश बराबर इसे लिख सकता हूं g into one minus two omega square r upon g cos square lambda और पूरे की पावर वन बाई टू। सही है, अब यहां पर देखो ये वन, ये जो है ना ये बाइनोमियल एक्सपांशन जैसा बन रहा है, वन प्लस एक्स की पावर एन, जहां पर एक्स की वैल्यू छोटी है और प्लस की जगह माइनस है, तो कोई फर्क पड़ेगा। मतलब वन प्लस एक्स की पावर एन को हम लोग क्या वन प्लस एन एक्स लिख सकते हैं, बशर्ते एक्स वन से छोटा हो। तो देखो omega square R by g की value one by two ninety one आ रही है, जो कि छोटी वैल्यू है। तो यदि छोटी वैल्यू है तो बेटा हम लोग बाइनोमियल एक्सपांशन लगा सकते हैं, और बाइनोमियल एक्सपांशन का मतलब क्या है, ये पावर आगे आएगी। तो बेटा यहां पर देखो कितना हो जाएगा, ये आएगा g डैश बराबर g one minus one by two, power आगे लगा दी, into two omega square r upon g cos square lambda. Yes और नो? तो बस यहां पर अब आप कैंसलेशन कराइए, क्या कैंसिल कर सकते हो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, और दो से दो कैंसिल होने पर आपको मिलेगा कितना, g डैश बराबर g one minus omega square r upon g cos square lambda. ठीक है, सो अब इसको जरा देखते हैं प्रॉपरली। प्रॉपरली यदि मैं इसको और थोड़ा सा एनालाइज करता हूं तो मेरे पास में एक पॉइंट मिलता है, वो ये है कि g dash will be equals to g minus omega square r cos square lambda. Sir ये कहां से आ गया अचानक से? तो देखो g से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, तो g से मल्टीप्लाई करने पर पहला तो g आएगा और अगला वाला g क्या होगा, कैंसलेशन होगा। तो अगला वाला g को जब कैंसलेशन करोगे तो omega square r cos square lambda यहां पर रह जाएगा। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जब आप एट इक्वेटर पे हो, कहां पर हो बेटा, एट इक्वेटर पर हो, तो लैम्डा बराबर है जीरो। लैम्डा बराबर कितना है, जीरो, और लैम्डा जीरो है तो कॉस लैम्डा वन हो जाएगा। तो g एट इक्वेटर आपको मिल रहा है कितना, g minus omega square r. बोलो सही है, ये कहां पर है, g एट इक्वेटर। और यदि मैं आपसे पूछता हूं मैं आपसे पूछता हूं एट पोल्स, मैं आपसे पूछता हूं कहां पर एट पोल्स, तो लैम्बडा बराबर कितना आएगा 90 डिग्री, और लैम्बडा जब 90 डिग्री आएगा तो कॉस 90 जीरो हो जाएगा, और कॉस 90 जीरो होने पर g डैश बराबर मिलेगा जी, g डैश बराबर क्या मिलेगा, g मिलेगा। तो यहां से आप देख के मुझे बता सकते हैं क्या कि कौन सी वैल्यू बड़ी है और कौन सी वैल्यू छोटी है। तो बताओ फटाफट से। देखो जब मैं इक्वेटर पे लिख रहा हूं तो इक्वेटर पे आ रहा है g डैश बराबर, सॉरी ये तो आपका मेन फॉर्मूला है किसी भी लैम्बडा पर, इक्वेटर पर लैम्बडा बराबर जीरो कर दिया तो इक्वेटर पर g, g की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है g minus omega square R, और पोल्स पर जो वैल्यू आ रही है पोल्स पर वो आ रही है g डैश बराबर g। तो जाहिर सी बात है इसमें कुछ कम किया जा रहा है जबकि इसमें कुछ भी कम नहीं किया जा रहा है, तो इक्वेटर पर वैल्यू कम हो गई और पोल्स पे वैल्यू क्या हो गई, ज्यादा हो चुकी है। तो इसका मतलब ये है कि, अ, सिंपल भाषा में value of g will be highest at poles, poles पर क्या होगी, हाईएस्ट होगी, एंड लोएस्ट एट इक्वेटर। अब ऐसे मत बोले ना सर हम लोग अर्थ के सेंटर में चले जाएंगे तो जीरो हो जाएगी, we are talking about only on the surface. यदि मैं सिर्फ और सिर्फ सरफेस की बात करूं तो उस केस में आपका, अ, इक्वेटर पर लोएस्ट होगी और पोल्स पर क्या होगी, हाईएस्ट होगी। दैट इज द सिचुएशन, ये आपको पता होना चाहिए। यस और नो, क्लियर है क्या ये वाली बात, सही है। सो, अब हम लोग यहां पर जो कुछ और चीजों के बारे में बात करते हैं वो है, अ, रिगार्डिंग कि, अ, किस प्रकार से हम लोग, अ, कोई पर्टिकुलर सवाल दे दिया, जैसे 30 डिग्री पर लैटिट्यूड कितना दे दिया, 30 डिग्री। अब देखो सवालों को घुमाया भी जा सकता है, जैसे ये जो लैम्बडा आपने लिया है वो कहां से लिया है, इक्वेटर से मेजर किया है। कहां से मेजर किया था, इक्वेटर से। ध्यान से देखिए डायग्राम को वापस से। हाँ, ये जो आप लैम्बडा मेजर कर रहे हो ये आपका इक्वेटर वाली लाइन है, यहां से मेजर कर रहे हो। एग्जामिनर आपको फंसा सकता है, वो पोल्स से उल्टा आ जाए, तो ध्यान रखना है इक्वेटर से लैम्बडा को मेजर करना है, तब हम लोग ये लैम्बडा का फॉर्मूला लगा रहे हैं, ठीक है। उल्टा आ जाए तो आप क्या कर दोगे, 90 माइनस लैम्बडा करके सॉल्व कर लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ो फटाफट। चलो ये यहां पर ये टॉपिक आपका कंप्लीट होता है। अब आप अलग-अलग जगह पर g की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आप अलग-अलग जैसे लैटिट्यूड लोगे, 0 डिग्री का तो मैंने बता ही दिया इक्वेटर पे आ रहा है, और 90 डिग्री का आपका पोल्स पे आ रहा है, उसके बीच में कोई भी लैटिट्यूड दिया जा सकता है और कोई भी सवाल आपसे करवाया जा सकता है, ठीक है।
श्योर है? अब एक काम और कर लेना, ये जो ओमेगा स्क्वायर आर है इसकी वैल्यू को निकाल लेना और वहां उसको भी थोड़ा सा आप लोग याद रख लेना ताकि आप ये कर सको, क्या बोलते हैं, कोई यदि पर्टिकुलर सवाल में यदि कहीं ओमेगा स्क्वायर आर की वैल्यू की जरूरत पड़ गई तो उसे आप सॉल्व कर पाओ। ठीक है, श्योर हैं? चलो अब हम लोग और क्या करते हैं और किस प्रकार के सवाल यहां पर बता सकते हैं। तो मैं आपको एक पॉइंट बताता हूं जो यूनिट्स एंड मेजरमेंट से रिलेटेड है। कैसे, कई बार ऐसे सवाल बन जाते हैं कि g बराबर है G M upon R square. ठीक है, आप जानते कि नहीं जानते? g बराबर होता है आपका G M upon R square. ठीक है, अब यहां पर कई बार सवाल बनता है, कैसे सवाल बनता है कि if mass is kept constant, mass is kept constant and R is increased by one percent. ठीक है, सवाल को ध्यान सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। मास को कांस्टेंट रखा है और आर को इंक्रीज किया है वन परसेंट से, तो g की वैल्यू में कितना फर्क आएगा, ये सवाल है। क्या आप इस सवाल को कर सकते हो? मैं ऑप्शन दूं क्या इसमें? चलो चार ऑप्शन लिख लेता हूं। पहला option increased by one percent, option number B increased by two percent, दो परसेंट से इंक्रीज हो रही है। ऑप्शन नंबर सी मैं यहां पर दे रहा हूं डिक्रीज्ड बाय वन परसेंट, और ऑप्शन नंबर डी यहां पर दिया जा रहा है डिक्रीज्ड बाय टू परसेंट। ठीक है, यही आंसर आएंगे, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। एक परसेंट से इंक्रीज, दो परसेंट से इंक्रीज, डिक्रीज एक परसेंट, डिक्रीज दो परसेंट। बोलो फटाफट सॉल्व करो, ये आपके लिए सवाल है, मेरे लिए नहीं है। तो फिर सर क्या आप इस सवाल को करोगे नहीं? करेंगे, करेंगे क्यों नहीं, लेकिन पहले आपको समय तो दिया जाए ताकि आप कर सको, फिर बोलो नहीं। ठीक है, अब देखो ये सवाल है ना, बताओ ग्रेविटेशन चैप्टर का है या यूनिट्स एंड मेजरमेंट का है? आपको यदि ये फॉर्मूला आता है तो उसके बाद आपको यूनिट्स एंड मेजरमेंट में जो मेथड सीखी उसी को फॉलो करना है। कैसे सीखो? Delta G by G into hundred will be equals to delta capital G upon G into hundred plus delta M upon M into hundred और प्लस बेटा two into delta R upon R into hundred. बोलो ये किसको, कितने लोग ऐसे हैं जिनको ये याद ही नहीं है ये चीज, ये कहीं पढ़ी थी। अच्छा, अब यहां पर देखो इसमें से कौन सी टर्मिनोलॉजी गायब हो जाएंगी। ये तो कभी भी नहीं लिखना है, क्यों नहीं लिखना है? क्योंकि जी तो हमेशा कांस्टेंट है, लेकिन सिंस हमारे पास में फॉर्मूला ऐसा है तो हम लोग यूनिट्स एंड मेजरमेंट के हिसाब से सीख रहे थे, इसलिए मैंने उसको लिखा है। हालांकि बोल भी सकता है भैया ग्रेविटेशनल, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट भी वन परसेंट से चेंज कर दिया, कर सकता है एग्जामिनर के मन पे। देखो सवाल बनाना एग्जामिनर के हाथ में, वो ना तो आपके हाथ में ना मेरे हाथ में, लेकिन सवाल को सॉल्व करना आपके हाथ में है, ठीक है, और उसे आप सॉल्व करके आएंगे बशर्ते आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं। प्रॉपरली ध्यान से देखिए क्या कर रहा हूं मैं, कुछ नया किया क्या? ये चीज हम लोग यूनिट्स एंड मेजरमेंट में नहीं सीख के आए? बिल्कुल सीख के आए। अब बस यहां पर है ना परेशानी कहां पर होती है, थोड़ा सा ध्यान जो रखना है आपको उन चीजों पे मैं बताऊंगा, लेकिन पहले इसको तो देख लीजिए, क्या इसमें किसी को कोई परेशानी होगी? कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब देखो डेल्टा जी बाई जी से कोई मतलब नहीं है, उसने बोल दिया मास इज केप्ट कांस्टेंट, मतलब इसको भी हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए। तो बेटा परसेंटेज चेंज इन जी जो आएगा वो आएगा two into delta R by R into hundred. क्या है? R is increase by one percent, तो बेटा आपके पास में ये वन आ गया, तो ये आंसर आएगा टू परसेंट। लेकिन अब सवाल एक और उठ रहा है, ठीक है, टू परसेंट तो आप पलक झपकते भी आंसर दे सकते थे, लेकिन प्रश्न ये है अभी भी कि इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। तो यहां पर ध्यान से देखिए, जिन लोगों को परेशानी होती है इन सब छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स में, उनको मैं बता दूं यहां पर बेटा कि देखो आर जो है ना वो आपका डिनोमिनेटर है। आर क्या है बेटा? डिनोमिनेटर है, हर में है। यदि आर को आप इंक्रीज करोगे, आर यदि इंक्रीज होगा तो बेटा आपका g डिक्रीज होगा, और आर यदि डिक्रीज होगा तो g आपका इंक्रीज होगा। ध्यान से सुनिए, तो मेरे सवाल में क्या बोला गया है? इंक्रीज्ड बाय वन परसेंट है, तो इसका मतलब your correct answer will be decreased by two percent. क्या सभी स्टूडेंट्स का यही आंसर आया था? सबका सही आया था कि डिक्रीज बाय टू परसेंट? यदि सबका सही नहीं आया था तो बेटा अपने आंसर को मिलाइए, कहां पर आप गलती कर रहे थे, कहां गलती करिए पहले तो उसे नोट डाउन करिए, कहां गलती हुई थी। ये चीज हम लोग यूनिट्स एंड मेजरमेंट में सीख के आए। टू परसेंट तक तो आंसर, अच्छा टू परसेंट तक भी नहीं आया क्या किसी का? कोई ऐसा तो नहीं है जिसका टू परसेंट भी नहीं आया? जिसका टू परसेंट आंसर नहीं आया पहले तो उसे यूनिट्स एंड मेजरमेंट पढ़ना है, और जिसका टू परसेंट आ गया लेकिन इंक्रीज और डिक्रीज में आ, आ, धोखा खा गए, वो लोग फिर से सुनना। क्या बोला, जो चीज डिनोमिनेटर में उसको यदि बढ़ाओगे तो पूरा आंसर छोटा बनेगा, और जो चीज डिनोमिनेटर में उसको कम करोगे तो पूरा आंसर बड़ा कर बड़ा हो जाएगा। तो यहां पर आर यहां पर है, डिनोमिनेटर में है, तो बेटा आपने उसको बढ़ाया है। देखो पहले सौ थी, अब एक परसेंट बढ़ गई, मतलब एक सौ एक हो गई, तो बराबर है। तो बड़े नंबर से आप डिवाइड करोगे, तो बड़े नंबर से डिवाइड करोगे तो ओवरऑल जो रिजल्ट है वो आपका क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। यही तो आपको इसमें देखना था, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं देखना था, आराम से किया जा सकता था। यस और नो, ओके। चलो तो अब यहां से आगे हम लोग बेटा अपने अगले टॉपिक की तरफ मैं मूव ऑन करूंगा। सवाल मैंने यहां पर एक करवा दिया आपको रिलेट करते हुए, और वो है अगला टॉपिक है Gravitational Potential Energy. अब एक बात बताओ, क्या मुझे इसको कराना चाहिए Gravitational Potential Energy को? सबसे पहले तो ये बता दो, What do you think so? Because we have completed this topic already in work energy power. Work energy power में मैं ऑलरेडी इस टॉपिक को कवर कर चुका हूं, तो मुझे इसको वापस से यहां पर करने की जरूरत है ही नहीं। है क्या? बिल्कुल भी नहीं है। अब हम यहां पर सीधा सीधा क्या लिखेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे और आगे बढ़ेंगे। बस इसमें एक बात जो ध्यान रखनी है वो यही है कि बेटा इनफाइनाइट पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी, बराबर है। और जब आप पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हो, पोटेंशियल एनर्जी की जब आप बात करते हो तो हमेशा सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे इस सिस्टम में कम से कम दो लोग होने चाहिए, इसमें से एक बेटा आपका फिक्स हो जाएगा अर्थ और दूसरा आपका पार्टिकल बनेगा। ये चीज भी हम लोग बात कर चुके हैं, अर्थ और पार्टिकल। तो जब हम लोग ग्रेविटेशन चैप्टर पढ़ रहे थे तो हम लोग उस समय क्या करते थे, यहां पर एक रेफरेंस लेवल बना लेते थे और उससे ऊपर एमजीएच लिख देते थे, उससे ऊपर क्या कर देते थे, एमजीएच लिख देते थे। लेकिन यहां ऐसा नहीं चलेगा, हम लोग यहां पर क्या बोल रहे हैं कि अनंत पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। बेसिकली देखो, आपने सुना होगा क्या, आ, आ, delta U change in potential energy बराबर क्या होता है, minus times work done by conservative force. याद है क्या? ये वर्क एनर्जी पावर में पढ़ा हुआ टॉपिक है। यदि जिसको ये याद नहीं आ रहा है तो फिर तो आप बेटा बहुत बड़े आ, खतरे का सामना कर रहे हो। सीधा मैं यहां से लिख सकता हूं, ठीक है। सो मैं इसे लिख सकता हूं कैसे, U initial minus U final बराबर, अब कई लोग बोलेंगे sir U final minus U initial होना चाहिए था, लेकिन मैं माइनस को एडजस्ट करके मैं सीधा सीधा लिख सकता हूं work done by conservative force. U initial minus U final क्या आपके पास में यही आता है या नहीं आता है? बोलो। U initial minus U final यही आता है कि नहीं आता है? बिल्कुल यही आता है। अब यदि मैं एट इन्फिनिटी पर पोटेंशियल एनर्जी को जीरो मान लूं तो मैं सीधा सीधा फाइनल पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखूंगा? फाइनल पोटेंशियल एनर्जी मतलब किसी भी पोजीशन पर, किसी भी पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता? कई लोग तो अभी भी कंफ्यूज से घूम रहे हैं। बेटा मैं फिर से बोल रहा हूं, वर्क एनर्जी पावर जिसने चैप्टर अच्छे से पढ़ा है उसको कोई परेशानी नहीं होगी, लेकिन जिसको वर्क एनर्जी पावर में ही परेशानी है उनको परेशानी होगी। तो हम लोग एक काम करते हैं, उनकी परेशानी को भी थोड़ा सा दूर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। कैसे? वहां पर देखो, मैं आपको बता दूं कि आपने पहले वर्क एनर्जी थियोरम पढ़ा है, उसमें लिखा है work done by all forces बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। उसके बाद में work done by all forces में आपने लिखा है work done by conservative forces plus work done by non conservative forces plus work done by pseudo force, और और कुछ रह गया क्या? कंजर्वेटिव हो गया, नॉन कंजर्वेटिव, स्यूडो हो गया, हाँ बस यही मान लीजिए। तो ये आएगा आपके पास में बराबर, सॉरी ये आएगा आपके पास में kinetic energy final minus kinetic energy initial. फिर यहां पर हम लोगों ने लिखा था कि if only conservative forces are present, if only conservative forces are present, तो हम लोग बेटा एनर्जी कंजर्वेशन में चले जाते हैं। हम लोग कहां चले जाते हैं? एनर्जी कंजर्वेशन में चले जाते हैं, जो कहता है कि काइनेटिक energy इनिशियल प्लस का potential energy इनिशियल बराबर काइनेटिक energy फाइनल प्लस का potential energy फाइनल। ये कौन कहता है? एनर्जी कंजर्वेशन का प्रिंसिपल कहता है। यस, और इसमें ये जब हम लोग लिख रहे थे तो यहां पर जो पॉइंट लिखा गया था वो आया कहां से था? वो आया था डेफिनेशन से। वो कहता है कि work done by conservative force equals to minus times change in potential energy, जिसे हम लोग लिख सकते हैं work done by conservative force बराबर minus U final minus U initial, और आगे लिख सकता हूं मैं work done by conservative force बराबर U initial minus U final. ठीक है, अब यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम लोग एक पार्टिकल को अनंत पे कंसीडर कर रहे हैं। कहां पर कंसीडर कर रहे हैं? अनंत पर कंसीडर कर रहे हैं, और अनंत से किसी डिस्टेंस स्मॉल आर तक हम लोग उसे लेके आ रहे हैं, बराबर है, यस और नो। तो उस प्रोसेस में जो वर्क डन हो रहा है उसको हम लोग कंसीडर कर रहे हैं। अब यहां पर since gravity is a conservative force, तो हम लोगों को उसी के अकॉर्डिंग यहां पर सोचना पड़ेगा, यस और नो। अच्छा, और क्या अजम्पशन मैंने मान लिया है? और मैंने अजम्पशन मान लिया है कि अनंत पर potential energy जीरो है। क्यों? जब potential energy का फॉर्मूला आएगा तब आप समझ जाओगे। और फाइनल potential energy मतलब किसी पोजीशन पर potential energy की बात कर रहे हो, जब potential energy लिखी जाएगी तो distance will be calculated from the centre of the earth, वो भी मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी अबाउट इट. ठीक है, चलो सो आगे करते हैं हम लोग। कहानी यहां तक समझ में आई होगी, इसको बैक जाके एक बार दिखा देता हूं, ये सब चीजें मैंने आपको बताई, यस और नो। सो अब आगे जब मैं बढ़ूंगा तो आगे बढ़ने पर मैं क्या लिखता हूं, सिंपल चीज, work done by conservative force. मैं किसकी बात कर रहा हूं? Work done by conservative force मतलब वो है यहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स। कौन सा फोर्स है बेटा? ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर क्या लिख सकता हूं मैं इसे? यू इनिशियल माइनस का यू फाइनल, सही है? अरे बोलो यस और नो, कुछ तो बोल दिया करो, कभी तो भी थोड़ा तो बोल दिया करो। बोलो ठीक है। अब मैं इसे ऐसे भी लिख सकता हूं क्या, U initial minus U final बराबर वर्क डन बाई जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसे मैं कैसे ऐसे लिख सकता हूं क्या, F vector dot D R vector. मतलब क्या है sir? Force vector into displacement vector, yes और नो। इसे मैं लिख सकता हूं इंटीग्रेशन एफ डी आर और कॉस जीरो। सर ये कॉस जीरो कहां से आया? तो सुनिए, किधर गया? किसी समय मैंने मान लिया भैया ये पार्टिकल थोड़ा सा नीचे बन गया, यहां पर था और यहां से इसे मैंने dr डिस्प्लेस किया है, तो फोर्स जो है वो ग्रेविटेशनल फोर्स है। इसकी डायरेक्शन और इसकी डायरेक्शन दोनों की सेम है। क्यों? इनिशियली पार्टिकल आपका इंफिनिटी पे था, तो यहां से जो डायरेक्शन आ रही है वो सेम है, डायरेक्शन जो आ रही है वो क्या है, सेम है। और यहां देखो जो स्मॉल आर लिखा जा रहा है वो सेंटर से ही लिखा जा रहा है। आइए आगे बढ़िए। ओके, तो इसको सॉल्व करके मुझे क्या मिलेगा, कॉस जीरो को वन, तो ये लिख दिया मैंने एफ डॉट डी आर, और बेटा ये मिल रहा है यू इनिशियल माइनस का यू फाइनल, ठीक है। ओके, आगे बढ़ो। यहां पर जब मैं आगे बढ़ता हूं तो मैं एक चीज पूछता हूं, वो ये है कि एफ की वैल्यू क्या लिखूं। तो भैया हमने लिखना है एफ की वैल्यू को u initial minus u final बराबर इंटीग्रेशन, एफ कितना आएगा, g capital M small m upon r square d r. Sir F कहां से लिखा? F is the value of gravitational force. Since मैंने वेक्टर को हटा दिया तो F D R cos zero बच गया है, तो F is the magnitude that is G M M upon r square d r. Limit कहां से कहां तक? तो बेटा आप इसे लेके आ रहे हो इंफिनिटी से और at a distance small r तक। सो देखिए पुट करिए, ये अनंत पर जीरो माइनस यू फाइनल बराबर, या आ, इसमें कांस्टेंट चीजों को बाहर निकाल लीजिए, g M M integration one upon r square d r infinity से लेकर स्मॉल आर तक। So it implies my u at distance r, देखो यू फाइनल को मैंने क्या लिख दिया, u at distance r will be equals to, sir minus sign कहां गायब कर दिया, माइनस को इधर लगा रहा हूं, माइनस का g capital M small m one by r square का इंटीग्रेशन कीजिए, वन बाई आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन कीजिए, आर की पावर माइनस टू तो कितना आएगा, माइनस टू प्लस वन मतलब minus one upon minus one, तो बेटा ये चीज आएगी माइनस का वन बाई आर, लिमिट लग जाएगी इंफिनिटी से लेकर के स्मॉल आर तक। सही है क्या? बोलो फटाफट से, कुछ गड़बड़ी कर रहा हूं क्या? देखना पड़ेगा। यू एट आर बराबर माइनस माइनस तो प्लस हो जा रहा है, तो ये g M small m one by r minus one by infinity हो रहा है, माइनस कहां कम रह गया हमारा, ये और दिक्कत कहीं कर बैठा मैं।
कहां गड़बड़ी कर बैठा, सॉरी, कहां मिस्टेक हुई है। ओके, ये सब चीजें सही चल रही हैं। Work done by conservative force यहां तक भी सही चल रहा है। Okay, F dot D R, हाँ सुनिए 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 सुनिए, जो मैं मिस्टेक कर बैठा। देखो ये जो मैं लिख रहा हूं you initial minus का you final बराबर integration F dot D R, यहां पर ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू लिख दी मैंने G M M upon R square, D R vector इधर है और एफ, एफ जो है वो है, और दोनों के बीच का एंगल तो जीरो ही है, तो कॉस जीरो तो वन आ गया, सही बात है। तो G M M upon R square कहां से पॉइंट में अटका है, it should be minus G M M upon R at a distance R. U initial minus U final बराबर work done by gravitational force आ गया। ओके, इसको मैं यदि यू भी मान लेता हूं, ठीक है, इसको यू मानने में भी कोई परेशानी नहीं है। F vector dot D R vector मैंने इसको भी सही चल रहा है मेरे पास में, क्योंकि, आ, यू बराबर मेरे पास में माइनस उधर में डाल दिया तो G M M upon R square सही चल रहा था प्रॉपर। माइनस माइनस एक माइनस में कहां भूल गया बेटा, कहां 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 कहां। Okay now I got it. सुनिए कहां भूले थे हम लोग, वो ये है, see what is happening over here, जरा ध्यान से देखना। देखो किसी के साथ में भी हो सकता है, वो आपके साथ में भी हो सकता है, जब हमारे साथ में हो रहा है तो वो ये है। देखो आपने यदि डिस्टेंस को यहां से ऐसे लिया है ना आर, यस और नो, भाई distance R is measured from centre of the earth, मैं पहले से बोल रहा हूं, बराबर है। तो जब आप डीआर लिखोगे तो क्या डीआर वेक्टर ऐसा था, यस और नो? डीआर वेक्टर कैसा था, ऐसा था।
ओके, लेकिन आप उसे डिस्प्लेसमेंट इधर दे रहे हो, ठीक है, एफ वेक्टर इधर है, डिस्प्लेस इधर कर रहे हो, लेकिन जो डीआर वेक्टर मेजर होना चाहिए था वो इधर से उल्टा होना चाहिए था, जिसे मैंने इसी डायरेक्शन में ही कंसीडर किया। हाँ, ये बात समझिए, displacement is DS, displacement is DS मानिए और ये डीआर मानिए, तब आपका सही होगा, नहीं तो फिर गड़बड़ी होगी ही होगी। और वो ये है, इस गड़बड़ी के कारण यहां पर परेशानी हुई। फिर से एक बार मैं रिपीट कर देता हूं, we have measured the distance of this point from this, कहां से, सेंटर ऑफ द अर्थ, मतलब आप इधर से ऐसे मेजर करोगे, जब आप इधर से ऊपर की साइड में मेजर करोगे तो जो डीआर आप ले रहे हो वो basically it should be in this direction, बराबर है, लेकिन आपने डिस्प्लेसमेंट तो इस डायरेक्शन में कंसीडर किया, मतलब वहां से अनंत से चल के इधर आ रहे थे, तो अनंत से चल के जब इधर आ रहे थे तो आप जो डिस्प्लेसमेंट ले रहे हो और जो डीआर आप लिख रहे हो दोनों अपोजिट हैं। सो इसका मतलब यह है कि जब आप लिख रहे होंगे यहां पर तो एक माइनस जो है वो बेटा इसी के अंदर में ही चलने वाला है, इसी के अंदर में ही चलने वाला है, जिसे मैंने कहीं पर भी कंसीडर ही नहीं किया है। इसके कारण यहां पर परेशानी होगी। तो एक दो और देखो ये, ये माइनस से माइनस को कैंसिल कर लीजिए पहले से ही, तो ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएंगे और ये ऑटोमेटिकली माइनस बच जाएगा। सो इस माइनस को रहने दीजिए। You will get U at R बराबर माइनस का g M M upon R. इसको एक लिंक से मैं बताता हूं, जैसे हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर में भी पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं, सो के Q one Q two upon R one two लिखते हैं, potential energy between two charges, and यहां पर हम लोग लिखते हैं चार्जेस विद साइन। क्या लिखते हैं? Charges with sign. तो जब अट्रैक्शन होता है तो ऑटोमेटिकली माइनस आ जाती है, ठीक है। सो यहां पर भी जब Gravitational Potential Energy की हम लोग बात करेंगे तो minus g capital M small M upon small R ये यहां पर आने वाली है, इसको याद रख लेना, ठीक है। माइनस साइन की हम गलती कहां पर करे थे, तो हमने डिस्टेंस को लिया था from the centre of the earth, लेकिन जब दिया, डिस्प्लेसमेंट ले रहे थे तो हम ऊपर से आ रहे थे, अनंत से आ रहे थे कि नहीं आ रहे थे, तो अनंत से आते समय उस माइनस वाले डीआर को हम भूल गए थे। हालांकि देखो फाइनल रिजल्ट जब आया तो हमें पता लग गया कि हमने गलती क्या की है, लेकिन जो भी गलती हमने करी है उसको हम लोगों ने यहां पर क्या कर लिया है, सुधार भी लिया है। अब एक पॉइंट और आता है कि देखो जब हम लोग वर्क एनर्जी पावर चैप्टर की बात करते हैं, कौन से चैप्टर की बात करते हैं, work power energy, work energy and power वाले चैप्टर में जब हम लोग Gravitational Potential Energy लिखते हैं तो वो आप एमजीएच लिखते हो, ठीक है, लिखते हो कि नहीं लिखते हो। ये जो एच होता है यहां पर एक कंडीशन होती है, h is less than less than R, मतलब यदि ये मेरे पास में अर्थ की सरफेस है और यहां से यदि एच हाइट पर कोई पार्टिकल है तो इसकी Gravitational Potential Energy आप क्या लिख देते हो, एमजीएच। क्या लिख देते हो, एमजीएच लिख देते हो। लेकिन यहां पर एक बात देखिए, इस चैप्टर के अंदर में जब मैं बात कर रहा हूं तो कोई भी जो पार्टिकल होगा वो काफी हाइट पर होगा। जब काफी हाइट पर होगा तो क्या मैं ये डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकता हूं क्या? तो बेटा ये फॉर्मूला आप डायरेक्टली नहीं लगा सकते, उस केस में आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना है। मतलब ये जो फॉर्मूला हम लोग एमजीएच यूज करते हैं वो तो सिर्फ क्या है, एक शॉर्टकट है जो हम लोग वहां पे चला लेते हैं, लेकिन यहां पर इस फॉर्मूले के हिसाब से चलना है। अब कई लोगों के मन में चला होगा सर हम कैसे एग्जाम में रिकॉल करेंगे कौन से फॉर्मूले के कारण क्या करना है, तो मैं बोलूंगा हर बार यही लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हम्म, जैसे मैंने बोला gravitational potential energy at surface of earth, at surface of earth, बोलो क्या लिखोगे, किसकी लिखे sir? Of particle of mass small m, तो आंसर आएगा माइनस का g capital M small m upon distance from the centre of earth, मतलब कैपिटल आर, मतलब कैपिटल आर। अच्छा मान के चलो कोई एक एच हाइट पर आपका पार्टिकल है, gravitational potential energy at height h, at height h, बोलो ये क्या लिखोगे? तो आप लिखोगे माइनस का g M small m upon R plus का एच। क्यों? Distance will be taken from the centre of the earth. So अब यहां पर एक बात बताइए, इन दोनों में इस सिचुएशन में एक बार एक पार्टिकल आपका सरफेस ऑफ अर्थ पे था और एक पार्टिकल, वही पार्टिकल जब हाइट एच पर पहुंच गया तो इसमें चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितना आया? सवाल क्या है? Change in potential energy, change in gravitational potential energy कितना आया? तो आप मान लीजिए ये है, आपने लिखा है you at height H और इसे मान लीजिए you at surface, तो आप लिखोगे यू एच माइनस का यू एस, मतलब आपके पास में आएगा माइनस का g capital M small m upon R plus h minus, और ये एक और माइनस तो ये आएगा प्लस, तो आपके पास में बचेगा g small m capital M upon capital R. बोलो सही है? अब क्या करता हूं मैं, अब इन दोनों में से जी एम एम कॉमन निकाल लीजिए, तो क्या बचेगा one by R minus one by R plus का एच। सॉल्व कीजिए g capital M small m और ये आएगा आर इंटू आर प्लस का h, R plus h minus R. So यहां पर आपके पास में बचेगा जी एम एम, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, h upon R into R plus का एच। बोलो सही है क्या?
This is the delta U. H height पर जाने पर Gravitational Potential energy में जो डिफरेंस आ रहा है ये वो बन रहा है। बट क्या इस रिजल्ट को मैं याद रखूंगा? नहीं, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। कैसे करेंगे? डेल्टा यू बराबर g capital M small m h upon, इसमें से आर को कॉमन निकाल लीजिए तो आपके पास में बच जाएगा आर स्क्वायर वन प्लस का एच बाई कैपिटल आर। बोलो सही है यहां तक? भाई आर कॉमन निकाल लोगे तो बाहर के आर से आर मल्टीप्लाई करेगा तो आर स्क्वायर बनेगा, और जब ये ऐसा होगा तो मैं क्या कह सकता हूं, एक पॉइंट और देख लीजिए, कैपिटल जी एम को क्या लिखा जाता है, याद है? G R square. So therefore delta U can be written as g R square small m h upon R square one plus का एच बाई आर, ठीक है। सो नाउ यहां पर कैंसल कीजिए, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर। सो बेटा डेल्टा यू का आंसर आएगा M g H upon one plus का एच बाई आर. सो अब यहां पर ध्यान दीजिए ये क्या निकल के आया है, डेल्टा यू बराबर M g H upon one plus का एच बाई आर निकल के आता है। आगे मैं इसे थोड़ा सा और एलोबरेट करने की कोशिश करता हूं लिख के फिर से। डेल्टा यू डायरेक्ट फॉर्मूला है, डायरेक्ट याद रखना है, M g H upon one plus का एच बाई आर, ठीक है। अब मान के चलो if h is less than less than r, तो बोलो क्या कर सकता हूं, h by r will be tending to toward zero. भाई एच यदि आर से बहुत छोटा है, मतलब एक मीटर दो मीटर, तो क्या मैं इसे नेग्लेक्ट कर सकता हूं? तो इसका मतलब आपका आंसर डेल्टा यू बराबर जो है वो एम जी एच आ जाता है, यस और नो। तो मतलब ये है कि जो वर्क एनर्जी पावर में जो आप एम जी एच फॉर्मूला लिखते हो, basically that is the change in gravitational energy, that is what change in gravitational energy. Sir हम कैसे माने, तो उसको मैं फिर से एक बार दिखाता हूं। जैसे यहां पर आपने रेफरेंस लेवल लेते हैं, याद है, और यहां पर एच हाइट पर हम लोग बोलते हैं, यहां पर यदि एम मास का पार्टिकल है तो इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी लिखते हो तो उसे आप एम जी एच कहते हो, कहते हो कि नहीं कहते हो? तो जब आप ऐसा करते हो तो इसका मतलब यहां पर मानते हो कि पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, मतलब ये एक रेफरेंस लेवल लेके कंसीडर करते हो, यस और नो, यस और नो, रिकॉल कीजिए चीजों को। मतलब यही कहानी है यहां पर कि भैया एच हाइट पर पोटेंशियल एनर्जी एमजीएच जब ले रहे हो तो ज-, कब ले रहे हो, जब यहां जीरो है, मतलब बेसिकली ये आपने डिफरेंस लिया है। सो एमजीएच डिफरेंस जो है वो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का है, कब, जब एच बहुत ही छोटा है। बात समझ में आ रही है? एच क्या है, आर के कंपैरिजन में बहुत छोटा है, यस और नो। तो क्या ये पोटेंशियल एनर्जी निकाल रहे हो कि चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकाल रहे हो? तो मेरे हिसाब से अब आपको समझ में आ गया होगा कि we are calculating the change in potential energy. हाँ, वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर में एमजीएच एमजीएच बोलते आ रहे थे, लेकिन उस समय हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं एक जरूर बात थी, वो क्या थी कि अर्थ लेवल पर, मतलब ग्राउंड पर कहीं ना कहीं आपने जीरो रेफरेंस को कंसीडर किया हुआ है, यस और नो, श्योर है। अब इस पे जो सवाल बनता है वो सवाल पता है कैसे बनते हैं?
Question, find potential energy at height h equals to r. क्या आंसर लिख दोगे? क्या आंसर लिख दोगे? तो देखो, या तो आप इसे याद रख लीजिए, इससे भी काम बन जाएगा, या फिर आप उससे याद रख लीजिए, जैसे भी चाहे वैसे लिख सकते हैं। तो एट हाइट एच बोला है, तो यदि आपने ये वाला फॉर्मूला लगाया तो minus g M M upon small r, small r कितना आएगा? कैपिटल आर प्लस एच, मतलब क्या हो जाएगा? टू आर। बोलो यस और नो। और यदि आप इससे करते हो तो बेसिकली देखो, इससे आप निकालोगे M g R upon one plus का आर अपॉन आर, तो आर और आर कैंसल, तो यहां पर आपको आंसर मिल रहा है कितना, m g R by two. ये तो अलग अलग आंसर आ रहे हैं। तो बेसिकली ये आप चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकाल रहे हो, कितना आ रहा है, m g R by two, M g R by two. तो सवाल क्या है उसको पढ़िए, नहीं तो पता लगा कि ये फॉर्मूला लगा दिया, ये फॉर्मूला लगा दिया, तो कहां क्या है। Find potential energy at height h equals to r, तो minus g M M upon small r, small r क्या आएगा, आर प्लस एच, और एच कितना है, कैपिटल आर। क्यों, distance is taken from the centre of the earth, लेकिन मैंने यहां पर सिर्फ हाइट एच बोला है, फॉर्मूले को पकड़ के ही चलना है। और वो जो निकाला है M g R upon one plus का आर बाई आर, वो क्या है, वो है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। तो कितना आया, M g R by two है वो। सो डिफरेंस है, फॉर्मूला नहीं तो पता लगा सेम की सेम फॉर्मूला आपने लगा दिया और आपने खुद ने ही कुछ ना कुछ गलती कर बैठे। यस और नो, क्या इन चीजों को अच्छे प्रकार से आप कर पाओगे या नहीं कर पाओगे? मेरे हिसाब से तो हो जाना चाहिए। हाँ, हमसे थोड़ा सा एक मिस्टेक हुआ था एक जगह पर, जिसे कंसिडरेशन में हमने नहीं ले पाए थे, लेकिन चलो कोई बात नहीं। सो, आज यहां पर अपने टॉपिक को हम लोग खत्म कर लेते हैं। चीजें जो मेरे को बतानी थी वो मैं आपको बता चुका हूं। आज के लेक्चर में हम लोगों ने शुरुआत करी एक दो छोटे छोटे से numerical से, जो मैं बता चुका हूं कि वेक्टर फॉर्म है, कुछ नहीं है। यदि आपको दो वेक्टर सॉल्व करना आता है तो कर सकते हैं। उसके बाद में हम लोगों ने Coulomb's law in vector form पढ़ा, उसमें हम लोगों ने क्या किया था, वेक्टर लगाए थे minus g M M upon, यदि एफ वन टू लिख रहे हो, वन टू लिख रहे हो तो वहां पे टू वन लगा दीजिए, और टू वन लिख रहे हो तो वन टू लगा दीजिए, उल्टा लगा के चल जाएंगे। फिर आगे हम लोगों ने बात करी थी gravitational potential and sorry effect on g due to rotation of earth. उसके बाद में हम लोगों ने उसका फॉर्मूला डिराइव किया, जी डैश बराबर g minus omega square r cos square lambda, ठीक है, कॉस स्क्वायर लैम्डा है उसको ध्यान रखना, lambda is taken from the equator. और उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं तो उसके बाद में gravitational potential energy, उसमें छोटी सी हम मिस्टेक कर गए थे पहले डीआर और डीएस डिस्प्लेसमेंट को और डीआर को कंसीडर करते समय, क्यों, R will be taken from the centre of the earth, इस बात को ध्यान रखते हुए आगे बढ़ेंगे। एंड देन आगे बढ़ने पर हम लोगों ने चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का एक फॉर्मूला डिराइव किया जिसका वैल्यू आ रही थी M g H upon one plus का एच बाई आर, ठीक है। और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी का formula minus g M one M two upon R, बराबर है, और R is taken from the centre of the earth, बराबर है। अब एम वन एम टू में एम वन क्या होगा, मास ऑफ द अर्थ, और एम टू क्या होगा, दूसरे पार्टिकल का मास जिसकी पोटेंशियल एनर्जी आप लिख रहे हो। यस और नो, श्योर हैं, कोई दिक्कत? ओके, सो आज के लिए बेटा बस इतना ही, मुलाकात फिर से करेंगे आने वाले अगले लेक्चर के दरमियान। सो तब तक के लिए।
Hi. To become an official commando of Biomentors, join us at www.biomentors.online. Here you can solve daily practice papers, an online test. You can download performance enhancement sheets. You can track your progress. You can interact with other fellow commandos. Join us and prepare yourself. It's a commando training for your success. Download Biomentors online app from Google Play Store.